नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Famebit की तरफ से आए एक बहुत बड़े अपडेट्स के बारे में। अगर आपकी प्रोफाइल Famebit पे है तो आपको भी वो मेल आ चुका होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। वो मेल यहाँ पे आप देख सकते हैं आ चुकी है। जब मैं यहाँ लॉगिन टू my account पे क्लिक करूँगा तो इस पेज पे मुझे ले आएगा। बहुत लंबा चौड़ा डिटेल्स है, मैं सारी चीज़ें आपको संक्षेप में और आसान भाषा में समझाऊँगा। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि क्या अपडेट्स हैं। सबसे बड़ी अपडेट्स है कि 31 जुलाई को Famebit हमेशा के लिए बंद किया जा रहा है, यानी Famebit डॉट कॉम की वेबसाइट 31 जुलाई, यहाँ आप देख सकते हैं 31 जुलाई को कम्प्लीटली शट डाउन किया जा रहा है। उसके पहले जिनका भी कोई पेंडिंग पेमेंट वगैरह था वो सब कुछ पे कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये बंद क्यों किया जा रहा है और ये सर्विस क्या थी और क्या अब आगे क्या करने वाले हैं ये भी समझ लीजिए। जो सर्विस हमें पहले मिलती थी उसे सेल्फ सर्विस कहा जाता था, मतलब कि इस पर ब्रांड्स और क्रिएटर दोनों अपनी प्रोफाइल बना सकते थे और इंडिविजुअली किसी भी ब्रांड्स को आप अप्रोच कर सकते थे एज ए क्रिएटर। अगर बात बन जाती थी तो आपको प्रोजेक्ट मिल जाता था प्रमोशंस के लिए, और जो भी पेमेंट होता था वो Famebit के माध्यम से होता था। इसे सेल्फ सर्विस कहा जाता था। अब Famebit आने वाले समय में फुल ऑन सर्विस शुरू करने वाला है। फुल ऑन सर्विस में आपको किसी भी ब्रांड को अप्रोच नहीं करना है कि भाई आप मुझे प्रोजेक्ट दीजिए, और ना ही ब्रांड आपको ढूंढेगा। अब Famebit का जो फीचर है वो आपके YouTube स्टूडियो के ऐप में इंक्लूड हो जाएगा और डायरेक्ट ये सजेस्ट करेगा किसी भी ब्रांड को कि आप किस क्रिएटर से कांटेक्ट कीजिए, किन क्रिएटर से कांटेक्ट कीजिए। अगर वो, वो जो उस लिस्ट में आपका भी चैनल आता है तो आपका भी चैनल उसमें शो करेगा। यानी आपको अब माथा पच्ची नहीं करनी है, डायरेक्ट ये Famebit अपने Famebit की हेडेक है कि वो किस ब्रांड्स को किस क्रिएटर का चैनल रिप्रेजेंट करता है। तो दोस्तों ये सर्विस शुरू होगी इंडिया में कब, ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ है, लेकिन इतना ज़रूर लिखा है कि जैसे ही आपके 25,000 सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे वैसे ही ये फीचर आपको मिल जाएगा। अभी ये सर्विस अमेरिका में यानी यूएस में इनेबल है। अगर यूएस का कोई भी यूट्यूब क्रिएटर है जिसके 25,000 सब्सक्राइबर हैं तो उसके यूट्यूब स्टूडियो में ये फीचर आ चुका है। लेकिन इंडिया में कब होगा अभी तो ऐसा कुछ नहीं है। अभी तो यहाँ सिर्फ बताया गया है कि 31 जुलाई को ये बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद जब भी I am sure कि इंडिया में ज़रूर लॉन्च होगा, हो सकता है एक महीना, दो महीना या छः महीने लगे, लेकिन जब भी लॉन्च होगा तो उसका क्राइटेरिया यही रहेगा, 25,000 सब्सक्राइबर हैं तो आपको यूट्यूब स्टूडियो के अंदर इस फीचर मिल जाएगा, जिस सर्विस को कहा जाएगा फुल सर्विस। और इसमें आपको डायरेक्टली अगर आपके अच्छे खासे आपके वीडियोस पे व्यूज आ रहे हैं, आपके अच्छे खासे सब्सक्राइबर हैं, तो आपका चैनल भी हो सकता है ब्रांड्स को शो किया जाए।
और अगर बात बनती है तो आप ब्रांड्स के साथ टाई अप कर सकते हैं, उनका प्रोडक्ट आप प्रमोट कर सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट्स है Famebit की तरफ से जो हाल ही में मेल के माध्यम से हम सबको बताया गया है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को जैसा कि मैंने पहले बताया कि लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलूँगा अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ, कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय दोस्तों।